अब आप लोग को दिखाऊंगा और यहां पे मजार का रहश्य बताऊंगा दोस्तों आप लोग को और यहां के बड़े बड़े लोग जो कि अपने मुरादी पूरी करने के लिए दूआ करते हैं यहां पे जो कि यहां पे दिखाते हैं और चलिए मैं आप लोग को वीडियो म एक एसी कहानी 900 साल पुरानी मजार उत्तव प्रदेश में गाजी पुर जीले से करीब 25 किलो मीटर दूर 200 नदी के तड़ पर बड़े सहर ठाना साधियाबाद में मजारिस्तित है यहां के हिंदो मुस्लिम एक मिसाल है पूरे वतन हिंदुस्तान के लिए सही इसे साही मजार बोलते ह Michigan में बाबा का पूरा नाम हाजरत मक्दुम मलिक मरदान सहा रमतुल्लबाय है और जो लोग नहीं जानते मौटी मूटा में वो लोग बाबा का नाम जो लोग यह मलिक मरदान सहा मशहुर है जो आप लोग को ये सामने मजार के खंबे का पोल दिखाई दे रहा है खंबे को लोग गिन नहीं पाते हैं कभी कम होगा तो कभी ज़्यादा होगा दोस्तो यहाँ पर ईद और बकरा ईद पर मुख्य रूप से नमाज भी होती है जो लोग पढ़ते हैं और खास तोर पे 15 अप्रेल को बाबा का उर्ष और मजार का मेला भी लगता है दोस्तो और जो कि मैं पहले वीडियो एक डाल चुका हूँ बाबा उर्ष मुबारक का मेले का आप लोग उस वीडियो को देखिएगा दोस्तो जो लोग बाबा के मजार पे हिंदू हो या मुश्लिम हो जो लोग सच्चे दिन से आने के बाद दूआ मांगते हैं बाबा उनकी दूआ को जरूर कुबल करता है बाबा के मजार पे सुक्रुवार या जुमे के दिन काफी जधात अदाद में यहां आते है बाबा के मजार पे आने के बाद यहां पर नक कोई हिंदू होता है नकोई मुश्लिम होता है बश होता है तो इंसानी होता है यहां के पुराने बुजर्गों लोकी बताते हैं कि पाँचवे मुगल colonies सार जहां उन्हें पुर्वांचल की आतरा के दोरान इस मजार का उश्कार किया था वही सार जहां जो आज नहीं की याद में ताजमहल बनी हुई है जो दूर दूर से लोग आते हैं देखने के लिए यहां हर शाल उर्ष अस्थानी लोग दूर दूर से लोग आते हैं बाबा के मजारों पर देश विदेश से दूर लोग से आते हैं बाबा के मजार उर्ष पर हम बच्पन में सुना भी करते थे जब मेरी माने बताया करती थी और आज मैंने देख भी लिया बाबा का मजार और यारत भी कर लिया मुझे बहुत खुशी हुई हसरात मैं एक सायर आप लोग के सामने गुपतगु करने जा रहा हूं कौन कहता है तेरे दर से मांगने वाला गरीब होता है जो तेरे दर तक भुच जाए वो शबसे बड़ा खुशनसीव होता है बाबा तेरी रहमतों के शाय में हम इनसान में चलते हैं या मलिक मर्दान शाह बाबा इस चमकती अफ्टाप की तरह उधर डूब रहे हैं इधर निकल रहे हैं तो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना